हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है kdb india news चैनल पे। दोस्तों मैं हूं अकबर और आप देख रहे हैं kdb india news चैनल। चलिए दोस्तों, आज की बड़ी खबरें के बारे में जान लेते हैं क्या है। आपसे गुजारिश है दोस्तों, आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ ही वीडियो अच्छा लगने पर लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज का न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रिटेन में आयोजित इंडियन ग्लोबल वीक 2020 का वर्चुअल उद्घाटन किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, आत्मनिर्भर भारत का मतलब स्वयं एवं सीमित होना या दुनिया के लिए बंद हो जाना नहीं है, बल्कि इसका मतलब सेल्फ जनरेटिंग होता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि मुझे यह जानकर खुशी हुई कि यह मंच पंडित रविशंकर की सौवीं जयंती मना रहा है। उन्होंने भारतीय संशय संगीत को सुंदरता को दुनिया तक पहुंचाया है। नरेंद्र मोदी ने कहा कि आपने यह देखा होगा कि नमस्ते किस रूप में अभिवादन किया जाता है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि कोरोना महामारी ने एक बार फिर दिखाया है कि भारत का फार्मा सेक्टर सिर्फ भारत के लिए नहीं, संपदा नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए भी है। और विकासशील देशों के लिए भारत ने दवाई की लागत कम करने के लिए अहम भूमिका निभाई है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आर्थिक रूप से कमजोर परिवार के बेटियों के लिए मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की शुरुआत की गई है। इस योजना के तहत बेटियों के जन्म से लेकर उसकी स्नातक पढ़ाई तक सरकार आर्थिक मदद करती है। इस योजना में सरकार इन बेटियों को अलग-अलग चरणों में कुल पंद्रह हजार रुपये उपलब्ध कराती है। इस योजना का मकसद है कि कोई भी माँ-बाप अपनी बेटियों को अपने ऊपर बोझ न समझे, बल्कि उनकी भविष्य के उज्जवल बनाने के बारे में सोचे। इस योजना को लड़कियों के स्वास्थ्य और शिक्षा के योजना से जोड़ा गया है, जिससे उसका भविष्य बेहतर हो सके। इस योजना की कुल लागत मूल्य जो रखी गई है वो कुल मिलाकर बारह हजार करोड़ रुपये है। इस योजना के तहत गरीब की बेटियों का कुल खर्च सरकार उठाएगी। इनमें जन्म के समय दो हज़ार रुपये, एक वर्ष के टीकाकरण पूर्ण करने के बाद एक हज़ार रुपये और कक्षा एक से में प्रवेश करने के समय दो हज़ार रुपये और कक्षा छः में प्रवेश करने के समय दो हज़ार रुपये तथा कक्षा नौ में प्रवेश करने के समय तीन हज़ार रुपये और कक्षा इंटर और दसवीं पास करने पर उसे पाँच हज़ार रुपये का एक मुफ्त उपहार प्राप्त किया जाएगा। भारतीय प्राइवेट न्यूज़ चैनल को नेपाल में दिखाए जाने पर रोक लगा दी है। बारह घंटे के बाद भी प्रसारण सेवा शुरू नहीं होने के कारण नेपाल में मधेशी समुदाय नाराज हैं। नेता ने कहा है कि नेपाल हमेशा मधेशियों के साथ सौतेले व्यवहार करती है। सरकार को भारत से इतनी ही नाराजगी है तो गोरखा भर्ती भी बंद कर देना चाहिए। राष्ट्रीय प्रजातंत्र पार्टी रूपन्देही जिला अध्यक्ष ओम वर्मा ने बताया कि नेपाल सरकार मधेशी मूल के लोगों के साथ दुर्भाग्य कर रही है। मर्चेवार क्षेत्र के वरिष्ठ नेता इस्लाम खान ने बताया कि नेपाल सरकार अब निचले स्तर पर गिर चुकी है। अगर भारत से इतनी ही परेशानी है तो गोरखा भर्ती बंद कर देना चाहिए और तथा नेपाल के लोगों को भारत जाने पर रोक लगा देना चाहिए। यूपी में आठ पुलिसकर्मियों का हत्या का मुख्य आरोपी विकास दुबे को कानपुर ले जा रही एसटीएफ की टीम की गाड़ी पलट गई। सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है कि गाड़ी पलटने के बाद विकास दुबे ने पुलिसकर्मियों को हथियार छीनकर भागने लगा और वो मुठभेड़ में मारा गया। गाड़ी में मौजूद एसटीएफ के दो कर्मचारी भी घायल हो गए। घायलों को अस्पताल पहुंचाया गया।
विकास दुबे को भी अस्पताल ले जाया गया, परंतु वह जब तक अस्पताल पहुंचते विकास दुबे की मृत्यु हो चुकी थी। बताया जा रहा है कि जिस गाड़ी से विकास दुबे वह गाड़ी कानपुर में एंट्री करते ही पलट गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा है कि भारत में कोविड 19 संक्रमण से होने वाली मृत्यु दर एक महीने पहले 2.82 थी, यानी दो पॉइंट बिरासी थी, जो अब गिरकर दो पॉइंट बहत्तर प्रतिशत हो गई है, जो कई अन्य देशों के मुकाबले बहुत ही कम है। उनसे कहा है कि तीस राज्यों और केंद्र के शासित प्रदेशों की मृत्यु दर राष्ट्रीय औसत से कम है। मंत्रालय ने कहा है कि साथ ही स्वस्थ होने की दर में वृद्धि हुई है और शुक्रवार तक बासठ पॉइंट बयालीस प्रतिशत मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। अठारह राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में स्वस्थ होने की दर राष्ट्रीय औसतन से अधिक है। इसमें कहा गया है कि राष्ट्रीय स्तर पर मृत्यु गिरकर दो पॉइंट बहत्तर प्रतिशत रह गई है। यह दुनिया के कई देशों की मृत्यु दर से कम है। देश देश में कोविड नाइन्टीन प्रबंधन का ध्यान मृत्यु दर कम करने पर रखा गया है। शिवसेना नेता संजय राउत ने शुक्रवार को कहा कि कुख्यात अपराधी विकास दुबे के एक मुठभेड़ में मारे जाने को लेकर आंसू बहाने की कोई ज़रूरत नहीं है और इसके लेकर आश्चर्य जताया कि पुलिस की कार्रवाई पर सवाल क्यों हो रहे हैं। कुख्यात अपराधी एवं कानपुर के बिकरू गांव में आठ पुलिसकर्मियों की हत्या का मामला मुख्य आरोपी विकास दुबे शुक्रवार सुबह कानपुर के भौती इलाके में मुठभेड़ में मारा गया। पुलिस के अनुसार उज्जैन से कानपुर लाते समय सड़क हादसे में एक पुलिस वाहन के पलट जाने के बाद दुबे के भागने का प्रयास कर रहे थे। राउत ने बताया, दुबे ने आठ पुलिसकर्मियों की हत्या की थी। वर्दी पर हमला करने का मतलब है कि कोई कानून व्यवस्था नाम की चीज़ नहीं है। राज्य पुलिस द्वारा सख्त कार्रवाई की आवश्यकता है, चाहे वह महाराष्ट्र हो चाहे या उत्तर प्रदेश। अब फ्री में होगा कोरोना वायरस का इलाज। कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन का कहर पूरे चरम पर है। देश में लगातार इसके मामले की संख्या बढ़ती जा रही है और वही दूसरी ओर इसके इलाज का खर्च काफ़ी महंगा होता है। लेकिन अगर आप भारत सरकार के आयुष्मान भारत योजना का हिस्सा हैं तो आपको कोरोना वायरस का इलाज फ्री में करवा सकते हैं। मोदी सरकार द्वारा चलाई जा रही आयुष्मान भारत योजना के तहत पाँच लाख तक का फ्री इलाज की व्यवस्था की जाती है। इस योजना का फायदा हासिल करने वाले को ई कार्ड दिया जाता है। इस ई कार्ड के जरिए कैशलेस सर्विस आसानी से आप लाभ उठा सकते हैं। लेकिन इस योजना का लाभ उठाने तभी मिलेगा जब आप इस योजना में आपका नाम शामिल होगा। आप राशन कार्ड के नंबर से पता कर सकते हैं कि इस योजना में आपका नाम है या नहीं। समाजवादी पार्टी ने गैंगस्टर विकास दुबे के एनकाउंटर पर कई सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का संबंध गैंगस्टर विकास से था, इसलिए इसका एनकाउंटर कर दिया गया। भाजपा को डर था कि इसके राज खुल जाएंगे, इसलिए उन्हें रास्ते में ही मार डाला गया। अखिलेश ने मांग की है कि विकास की पाँच साल की कॉल डिटेल्स सार्वजनिक किया जाए ताकि पता चल सके कि इस बीच उसकी किस किस से बात होती थी और उसे कौन कौन से।